दोस्तों LIC के अंतरगत आपको अपनी जरूरत के हिसाब से बीमा करवाने के डेरों बिकलब मिलेंगे आप अपनी जरूरत और मन चाहि समय विदी के अनुसार बीमा पॉलसी का चुनाव कर सकते हैं कोई भी बीमा पॉलसी लेने से पहले LIC गाहकों को अपनी पॉलसी से जुड़ी सारे नियम वे शर्तों और अवशक दस्तावेजों की जानकारी देता है फिर कस्टमर की संतुष्टी होने पर ही उसे पॉलसी दी जाती है पर कई बार ऐसा देखा जाता है कि पॉलसी लेने के बाद लोग समंजस में पढ़ जाते हैं और समझ नहीं पाते हैं कि उन्हें यह पॉलसी लेकर गलती तो नहीं करी एक बार policy लेने के बाद मन में धेरों सबालाते हैं कि क्या सही policy का चुनाब गिया है या नहीं इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आप इस परा की परिशानी में फस जाएं तो उसका क्या उपाई करना चाहिए तो दोस्तों आपको बता दे कि जब भी आप कोई बीमा policy खरीते हैं तो आपको उस policy के बारे में जानने और समझने के लिए बीमा company की तरफ से आपको कुछ समय दिया जाता है इस समय के दोरान आप फैसला कर सकते हैं कि आप यह policy जारी रखेंगे या फिर इसे बापिस करके अपने पैसे बापिस लेना चाहेंगे इस time period को free look period कहते हैं भारत में IRD के नियमों के मताबिक बीमा company को अपने customer को free look period देना जरूरी होता है आप free look period का benefit 15 दिनों तक उठा सकते हैं मतलब free look period में आप company को policy बापिस कर सकते हैं दोस्तो आपको पता दे free look period सभी तरह की बीमा policy पे लागू नहीं होती है यह कम से कम 3 साल की जीवन बीमा policy और medical policy पर ही लागू होती है इस period के अंतरगत बीमा धारक policy बापस करने के अधिकार को परियोग कर सकते हैं policy के document मिलने के 15 दिन के अंदर अंदर policy बापस की जा सकती है दोस्तो यदि कोई policy holder अपनी ली हुई policy से संतुष्ट नहीं है तो वह बीमा company को free look period में policy बापस करने की application लिख सकता है policy holder company की website में free look form डाउनलोड कर सकते हैं इसमें policy holder को policy मिलने की तरीक, agent की जानकारी और रद करने या बतलने के कारणों के बारे में जानकारी देनी होती है इसके साथ ही policy स्वंधी जरूरी document को भी जमा करना होता है पैसे बापस लेने के लिए policy holder को bank स्वंधी जानकारी भी company को देनी होती है तो दोस्तो इस तरह से कोई भी policy holder free look period में अपनी policy को बापस कर सकता है तो दोस्तो इस वीडियो में इतना ही जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और अपडेट के लिए मारे चैनल को स्प्राइब करना ना भूले